अगर भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो as it is रहे दूसरी तरफ अगर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा आज मेरी केंद्र सरकार से प्रधानमंत्री जी से अपील है भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो वैसे ही रहनी चाहिए लेकिन दूसरी तरफ श्री गनेश जी की और श्री लक्षमी जी की तस्वीर भारत्य करंसी के उपर लगाई जाए जैसा मैंने कहा कि हमें अपनी अर्थवेवस्था को सुधारने के लिए भारत को आगे तरक्की देने के लिए बहुत सारे एफ़र्ट्स की जुरूरत है लेकिन उसके साथ साथ देवी देवताओं के आशिरवाद की भी जुरूरत है अगर भारत्य करंसी के उपर एक तरफ गांधी जी की तस्वीर है वो as it is रहे दूसरी तरफ अगर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर होगी तो इससे पूरे देश को उनका आशिरवाद मिलेगा लक्षमी जी को समरिधी की देवी माना गया है गनेश जी जितने विघन होते हैं उनको हरने वाला उनको देवता माना गया है विघन दूर करने वाला देवता माना गया है टो उन दोनों की तस्वीरें उसके उपर लगनी चाहिए हम यह नो więcej के सारे नोट बदले जाएं की लेकिन जितने फ्रेश नोट च्षपते हैं THIS को अभी जो नोट्स हैं वो as it is रहें लेकिन जो हर महीने fresh नोट्स चपते हैं, वो fresh नोट्स के उपर यह शुरुवात की जा सकते हैं और धीरे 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 करते करते circulation में काफी मात्रा में यह वाले नए नोट आ जाएंगे इंडोनेशिया एक मुस्लिम कंट्री है 85% से ज़्यादा उनकी अबादी मुस्लिम है 2% से कम हिंदू है वहाँ पे लेकिन उन्होंने भी अपने नोट के उपर गनेश जी की तस्वीर शापी हुई है तो मैं समझता हूँ कि ये एक बहुत एहम कदम है जो कि केंद्र सरकार को उठाना चाहिए आज मैं आप सब लोगों के माध्यम से मीडिया के माध्यम से इस देश के 130 करोड़ लोगों की तरफ से केंद्र सरकार से और माननिय प्रधानमत्री जी से अपील करता हूँ कि भारते करेंसी के उपर लक्षमी जी की और गनेश जी की तस्वीर लगाई जाए झाल